भारत ने अमेरिका को बड़ा कड़ा जवाब दिया है और इसके बावजूद अमेरिका ने भारत को लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस भेजा है। जानेंगे क्या है मामला, जिसे माना जा रहा है बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण। तो वहीं दूसरी तरफ क्या है इलेक्टोरल बॉन्ड जिसको लेकर हो हंगामा मचा है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, हमेशा की तरह जानने को मिलेगा बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। चुनाव आयोग ने गुरुवार को इलेक्टोरल बॉन्ड का डेटा अपने वेबसाइट पर जारी किया, मतलब चंदा किस किस पार्टी ने कितना ली है, और इसके मुताबिक भाजपा सबसे ज्यादा चंदा लेने वाली पार्टी बन चुकी है। 12 अप्रैल 2019 से 11 जनवरी 2024 तक पार्टी को सबसे ज्यादा 6060 करोड़ रुपए में। लिस्ट में दूसरे नंबर पर तृणमूल कांग्रेस है 1609 करोड़, तीसरे पर कांग्रेस पार्टी है। ये गजब की बात है कि तृणमूल कांग्रेस दूसरे नंबर पर है और तीसरे नंबर पर कांग्रेस पार्टी है। हालांकि किस कंपनी ने किस पार्टी को कितना चंदा दिया, इसका लिस्ट में इस वक्त जिक्र नहीं किया गया है। चुनाव आयोग ने वेबसाइट पर सात पेजों की दो लिस्ट अपलोड की है और एक लिस्ट में बॉन्ड खरीदने वालों की जानकारी है। चुनावी बॉन्ड इनकैश कराने वाली पार्टियों में Congress, Trinamool Congress, Aam Aadmi Party, Samajwadi Party, AIADMK, BRS, Shiv Sena, TDP, YSR, Congress, DMK, GDS, ये सारे यहाँ पर शामिल हैं। स्क्रीन पर इस लिस्ट को देख सकते हैं आप। और चंदा देने वाली टॉप की कंपनियां कौन-कौन सी हैं वो भी लिस्ट जारी की गई है, जिन्होंने करोड़ों में चंदा दिया है। फ्यूचर गेमिंग और hotel services PR, Megha engineering and infrastructure limited, इन्होंने यहाँ पर करोड़ों रुपए के हिसाब से चंदा दिया है। फ्यूचर गेमिंग और होटल सर्विसेज पीआर ने तेरह सौ अड़सठ करोड़, तो वहीं दूसरी तरफ मेघा इंजीनियरिंग ने नौ सौ छियासठ और quick supply chain private limited ने 410, मदन लाल लिमिटेड ने एक सौ पचासी। दोनों लिस्ट में बॉन्ड खरीदने वाले और इन्हें इनकैश कराने वालों के तो नाम है, लेकिन ये पता नहीं चलता है कि किसने ये पैसा किस पार्टी को दिया है। इस मामले में याचिका लगाने वाले एडीआर के वकील प्रशांत भूषण ने सवाल उठाया है कि एसबीआई ने वो यूनिक कोड नहीं बताया है जिससे पता चले कि किसने किसे चंदा दिया है। ऐसे में कोड की जानकारी के लिए वो फिर सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। कांग्रेस ने इलेक्ट्रोल बॉन्ड के डेटा पर सवाल उठाए हैं। पार्टी ने कहा है कि दानदाताओं और इसे लेने वाले के आंकड़े में अंतर है। दानदाताओं में अठारह हजार आठ सौ इकहत्तर एंट्री है, लेने वालों में बीस हजार चार सौ इक्कीस एंट्री है। फिर ये पूछा जा रहा है कि 2017 में ये शुरू हुई, इसे 2019 से डेटा क्यों लिया गया है, बाकी का डेटा कहाँ है? आयोग का कहना है कि हमें ये जानकारी एसबीआई से मिली है और सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि यहाँ पर बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिसके वजह से बहुत सारी चीजें अभी निकल कर सामने नहीं आई है और ये सामने जैसे जैसे आएंगी वैसे वैसे यहाँ पर दुनिया के सामने रखी जाएगी। हालांकि सुप्रीम कोर्ट के कहने के बाद पहली बार ये सारी चीजें निकल कर सामने आ रही है। 2 जनवरी 2018 को लॉन्च हुई थी इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम और ये चुनावी बॉन्ड स्कीम क्या है तो आपको बता दें 2017 के बजट में उस वक्त के वित्त मंत्री अरुण जेटली ने पेश की थी। 2 जनवरी 2018 को केंद्र सरकार ने इसे नोटिफाई किया था। ये एक तरह का प्रोमिसरी नोट होता है, इसे बैंक नोट भी कहते हैं। इसे कोई भी नागरिक या कंपनी खरीद सकता है। विवादों में क्यों आई चुनावी बॉन्ड स्कीम, तो आपको बता दें 2017 में अरुण जेटली ने इसे पेश करते वक्त दावा किया था कि इससे राजनीतिक पार्टियों को मिलने वाले फंडिंग और चुनाव व्यवस्था में पारदर्शिता आएगी, ब्लैक मनी पर अंकुश लगेगा। वहीं विरोध करने वालों का कहना है कि चुनावी बॉन्ड खरीदने वाले की पहचान जाहिर नहीं की जाती है, इससे चुनावों में काले धन के इस्तेमाल का जरिया बन जाता है। बाद में योजना को 2017 में ही चुनौती मिल गई, लेकिन सुनवाई 2019 में शुरू हुई। 12 अप्रैल 2019 को सुप्रीम कोर्ट ने सभी पॉलिटिकल पार्टियों को निर्देश दिया कि वो 30 मई 2019 तक में एक लिफाफे में चुनावी बॉन्ड से जुड़ी सारी जानकारी चुनाव आयोग को दे दे। हालांकि कोर्ट ने इस योजना पर रोक नहीं लगाई। बाद में दिसंबर 2019 में याचिकाकर्ता एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स ने इस योजना पर रोक लगाने के लिए आवेदन किया। यहाँ पर आप देख सकते हैं किसको कितना किस साल में दान मिला है, इस बात की भी जिक्र की गई है। 2018-19 हो, 2019-20 हो, 2020-21 हो, सबके यहाँ पे आंकड़े देखने को मिल रहे हैं। सबसे बड़ी और आश्चर्य की बात यह है कि कम से कम दूसरे नंबर पर कांग्रेस होना चाहिए, लेकिन कांग्रेस न होकर तृणमूल कांग्रेस यहाँ पर है, यानी टीएमसी है। अब देखने वाली बात होगी कि आगे और कौन कौन सा डेटा निकल कर आता है। फिलहाल के लिए कई सारी चीजें यहाँ निकल कर आ रही हैं और ये एक अच्छी बात है कि दुनिया के सामने सच को रखा जा रहा है। वहीं दूसरी तरफ भारत ने सीएए को लेकर अमेरिका की टिप्पणी पर विदेश मंत्रालय ने बड़ी कड़ी प्रतिक्रिया दी। विदेश मंत्रालय ने साफ शब्दों में कहा कि सीएए भारत का आंतरिक मामला है और इस पर अमेरिका की टिप्पणी अनुचित है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने कहा कि नागरिक संशोधन अधिनियम 2019 भारत का आंतरिक मामला है। ये मानव अधिकार के प्रति भारत के प्रतिबद्धता को दिखलाता है। सीएए से लोगों को नागरिकता मिलेगी, किसी की नागरिकता छीनी नहीं जाएगी। विदेश मंत्रालय ने कहा कि अमेरिका या दूसरे देशों का इस मामले पर बयान गैर जरूरी है और तथ्यों पर आधारित नहीं है। भारत में सभी धर्मों के लोगों के लिए संवैधानिक अधिकार मौजूद हैं। जो लोग भारत की परंपराओं और क्षेत्र के विभाजन के बाद के इतिहास को नहीं जानते हैं, उन्हें भाषण नहीं देना चाहिए। भारत के भागीदारों और शुभचिंतकों को हमारे इस इरादे का स्वागत करना चाहिए। अमेरिका ने गुरुवार को कहा था कि वो भारत में नागरिकता अधिनियम की अधिसूचना को लेकर चिंतित है, इसके कार्यान्वयन पर बारीकी से नजर रख रहा है। अमेरिकी विदेश विभाग के प्रवक्ता मैथ्यू मिलर ने इस बात को कहा था, हमने आपको सुबह सुबह ही इस बात को बतलाया था। अब यहाँ पर भारत ने कड़ा वाला जवाब दिया है, पर इस कड़े वाले जवाब के बाद भी अमेरिका ने एक ऐसा निर्णय लिया है जिस निर्णय को लेकर सुनकर ये लग रहा है कि अमेरिका पे असर नहीं उठा है। आपको बता दें, एक पिछली बार चर्चा में आया था M Q nine B drone. Bharat और अमेरिका ने रक्षा सहयोग को और मजबूत करते हुए बाइडेन प्रशासन ने जनरल एटॉमिक से 31 M Q nine B Predator drone के अधिग्रहण के लिए भारतीय रक्षा मंत्रालय को अंतिम स्वीकृति पत्र भेज दिया है। अमेरिका ने इस सप्ताह भारत को करीब चार अरब डॉलर के ड्रोन डील के लिए क्लासिफाइड लेटर भेजा है, यानी कि लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस। वॉशिंगटन और दिल्ली स्थित अधिकारियों के मुताबिक 31 प्रीडेटर ड्रोन सौदे के लिए भारत और अमेरिकी मैन्युफैक्चरिंग कंपनियों के अधिकारियों के बीच कीमत को लेकर आखिरी सौदेबाजी की गई है। फिर सौदा तय करने के बाद भारतीय रक्षा मंत्रालय को एलओए भेज दिया गया है। पहले दावा किया गया था कि खालिस्तान विवाद को लेकर ड्रोन डील संकट में आ गई है। दावे में कहा गया था कि खालिस्तानी आतंकवादी गुरपतवंत सिंह पन्नू की कथित हत्या के साजिश में भारत पर आरोप लगने के बाद अमेरिका के कुछ सांसदों ने ड्रोन डील पर आपत्ति जताई थी और डील को रोक दी थी, लेकिन अब एलओए जारी कर दिया गया है, जिससे पता चलता है कि इस डील का रास्ता अब साफ हो चुका है। अमेरिकी विदेश विभाग ने 1 फरवरी को ड्रोन सौदे को लेकर अधिसूचना जारी किया था, लेकिन मसौदा एलओए को अमेरिकी सांसदों के संभावित आपत्तियों के लिए अनिवार्य 30 दिनों के लिए खुला रखा गया था, यानी कि सांसदों की आपत्ति जताने के लिए 30 दिन का वक्त दिया गया था। लेकिन भारत के साथ अमेरिकी समझौते पर सांसदों की तरफ से कोई वीटो नहीं किया गया, तो अंतिम एलओए भारत को भेज दिया गया। अब जब भारत को एलओए प्राप्त हो गया है तो इस सौदे की स्टडी भारतीय नौसेना करेगी और फिर अगर नौसेना को लगता है कि ड्रोन की डील की कीमत सही है तो नौसेना अपनी रिपोर्ट रक्षा मंत्रालय के जरिए सुरक्षा पर कैबिनेट समिति को भेजेगी और सीसीएस से मंजूरी मिलने के बाद अमेरिका को पैसे ट्रांसफर कर ड्रोन खरीद लिए जाएंगे। कहा जा रहा है अमेरिका से जो 31 ड्रोन खरीदने की प्रतिक्रिया चल रही है उनमें से 16 ड्रोन भारतीय नौसेना को सौंपे जाएंगे, जबकि इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स को 8-8 ड्रोन। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।